हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब अगर आप सोच रहे हैं कि आज हम कोई नया चेप्टर शुरू करने जा रहे हैं तो आप गलत हैं मैं आज कुछ पढ़ाने वाला नहीं हूँ आपको मैं केवल आपको एक इंसिडेंट बताने जा रहा हूँ जो कुछ दिन पहले हुआ था क्या हुआ कि मैं बैंक पहुंच गया मैं आपको बता दूं कि मेरा कभी कोई बैंक में अकाउंट नहीं रहा तो मैंने सोचा या जमाना बदल रहा है और जमाने के साथ मुझे भी बदलना चाहिए आज कल तो लोग मोबाइल पे ही बैंकिंग करने लगे हैं और मेरा तो बैंक अकाउंट ही नहीं है तो मैं बैंक पहुंच गया और सामने एक भाई साब बैठे थे मैंने का बाई साब म मुझे बैंक में अकाउंट ओपन करना है तो भले हाँ हाँ बिल्कुल बैठिए आप बुला अकाउंट ओपन करने के लिए कुछ की रिक्वार्मेंट होती है और आपको पांच हजाद उपए डिपॉजिट करना पड़ेगा मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं पूरी तयारी के साथ आया हूं मुझे मालूम है आधार कार्ड वगरा फोटोग्राफ लगेगा तो मैं पूरी तयारी के साथ आया हूं यह लिए और यह पांच हजाद उपर भी लिजिए भूला ठीक है थोड़ी दिन मैं बैठा रहा फिर मैंने का कि अकाउंट ओपन हो गया तो मैंने का मेरे पास कोई प्रूफ तो है नहीं कि अकाउंट यहां पर ओपन हो गया है कैसे मेरे को पता चलेगा बैठिये मैं आपको पास्बुक दे रहा हूं मैंने का पास्बुक बुले आपको पास्बुक नहीं मालूम है मैंने का नहीं मैंने तो कभी बैंक में अकाउंटी ओपन नहीं किया तो मुझे मालूम भी नहीं है बुला आपको बैंक स्टेट्मेंट मालूम है मैंने का नहीं मुझे बैंक स्टेट्मेंट भी फिर वो cashbook बनाते हैं वो सब आता है मेरे को बुला अच्छा वो आता है तो अच्छा आपको ये मालूम है कि जब आप यहां पे cash deposit कर रहे हो 5000 रुपए तो उसको आप record कैसे करेंगे मैंने का हाँ हाँ बिल्कुल मुझे इतनी accounting आती है मैं बिल्कुल आपको अभी बता देता हूँ किस तरीके से record करेंगे मैंने का अभी बताता हूँ तो मैंने कहा कि देखो क्या है कि मैं general entry pass करूँगा पहले बुला अच्छा कैसी general entry pass करोगे मैंने का देखो मेरे पैसे मेरे पास हैं तो भी asset है मेरे पैसे आपके पास हैं तो भी एसिट है मेरे पैसे किसी राम के पास हैं तो भी एसिट है बिल्कुल सही आप entry क्या पास करोगे मैं आपको 5000 उपर जमा कर रहा हूँ मेरे पास से cash जा रहा है और bank में पैसे आ रहा है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा bank account debited to cash account इस तरीके से मैं लिखूंगा 5000 5000 बिल्कुल सही आप ऐसा bank account को debit क्यों कर रहे हैं आप मुझे बताओ तो मैं बहीं बैंक अकाउंट को debit इसलिए कर रहे हैं क्योंकि bank से मुझे पैसे लेने हैं bank मेरे लिए asset हो गया मेरे पैसे आपके पास अखे हैं और जिससे भी पैसे लेने होते हैं उसका account debit कर दो राम से लेना है तो राम को debit कर दो श्याम से लेना है तो श्याम को debit कर दो bank से लेना है तो bank को debit कर दो बुला बिल्कुल सही तो ये आप जिस तरीके से account बनाते हो न उसी प्रकार से हम भी अकाउंट बनाते हैं हम आपके नाम का अकाउंट बनाते हैं आप बना रहे हो बैंक के नाम का अकाउंट हम बनाएंगे आपके नाम का अकाउंट मैंन का कैसे बनाओगे थोड़ा समझाएंगे गुलाब बिल्कुल हम आपको समझाएंगे देखो आप हमें पैसे दे रहो हाँ या ना मैंने का हाँ मैं आपको पैसे दे रहा हूँ गुलाब हमारी नजर से देखो बैंक की नजर से देखो कि बैंक के पास पैसे आ रहे हैं मैं को हाँ हाँ बेंक के पर बर आपके पास पैसे आ रहे हैं मैंने पैसे आपको दे दिए गुला हाँ तो जब हमारे पास पैसे आएंगे तो हम लिखेंगे cash account debit और पैसे किस ने दिए आपने दिए तो आपका नाम लिखेंगे to customer मैं को हाँ बराबर है पांच हजार, पांच हजार ऐसे लिखेंगे आप, बुला हाँ कस्टमर अकाउंट क्रेजिट हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप हमारे लिए लाइबिलिटी हो मैंनका रुप जाओ मुझे समझ में नहीं आया, आप क्या कह रहो मैं आपके लिए लाइबिलिटी हूँ बुला हाँ, हमारे जितने भी कस्टमर्स हैं हमारे जितने भी कस्टमर्स हैं जिनके पैसे हमारे पास डिपॉजिटेड हैं वो सारे के सारे हमारे लिए लाइबिलिटी हैं, क्योंकि वो पैसे हमारे थोड़ी हैं वो पैसे ultimately customer कही हैं और हमें उन्हें लोटाने हैं इसलिए वो हमारे लिए क्या हो जाएगा liability हो जाएगा तोड़ा थोड़ा मुझे समझ में आ रहा है बरबर है तो बोला देखो क्या होता है कि आप जो book अपने पास जो books maintain करेंगे उसमें आप क्या करेंगे bank को debit करेंगे और हम यहाँ पे आपके account को credit करेंगे मतलब जब जब आप हमारे account को debit करेंगे तब तब हम आपके account को credit करेंगे जब जब आप हमारे account को credit करोगे तब तब हम आपके account को debit करेंगे मैं का अच्छा ठीक है थोड़ा-थोड़ा मुझे समझ में आ रहा है मगर ये जो account statement आप कह रहे हो ये जो आप बोल रहे हो passbook उसमें क्या रहेगा गुला बस ये आपके नाम का account ही रहेगा उसमें आपके पूरे के पूरे transactions recorded रहेंगे आप जब-जब पैसे जमा कर रहे हो वो भी उसमें रहेगा जब-जब आप पैसे withdraw कर रहे हो वो भी रहेगा और ultimately कितने पैसे आज की तारिक में आपके bank account में है उसकी भी पूरी जानका दी रहेगी मैंने का ठीक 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 तो account कैसे बनता है पूला जैसे आप बनाते हो बूला देखो मैं काम करता हूँ मैं आपको format दिखाता हूँ यह मैंने को यह तो ledger का format है पूला हाँ यह Workshop format है आप अभी इसी से समझेश ऑ बूला देखो आप जब जाओगे तो आप हमारे नाम का bank account का ledger बनाओगे उसी प्रकार से हम आपके नाम का एक ledger बनाएंगे customer account बाद समझ में आई मैंने का हाँ अब बोला देखो जैसे ही आपने bank में पैसे deposit किये तो आप क्या करें हो bank account debit to cash तो आप यहाँ पे लिखोगे to cash कितना 5000 मान लो कि आज है 1st of October मान लो ठीक है और यहाँ पे भी आप अब जिस प्रकार से 5000 रुपए आपने debit किये हैं वैसे ही हम क्या करेंगे credit करेंगे 1st of October को हम लिखेंगे by cash कितना 5000 तो आप भी एक account maintain करोगे हम भी एक account maintain करेंगे और हम जो account maintain करेंगे उसका आप को हम passbook में print out निकालके दे देंगे या आप चाहोगे तो पूरे A4 size में भी एक print out निकालके हम दे सकते हैं दोनों में एक ही बात रहती है मैंने का ठीक है यह में कुछ समझ में आ गया और मैं वहाँ से निकलाया मुझे उन्होंने एक account statement दे दिया और मैं वापस चलाया मैं घर पहुंचा और मैंने फटा-फट इसी तरीके से entry पास की और यह मैंने लिख दिया bank account का ledger बनाया to cash 5000 लिख दिया हो गया हो गया चलो भाई उसके बाद क्या हुआ ध्यान दीजिएगा उसके बाद क्या हुआ कि पांच दिन बाद पांचमें दिन पे मतलब 5th of October ध्यान दीजिएगा 5th of October को मैंने एक check जो मेरे एक student ने दिया था 10,000 रुपीज का वो मैंने bank में deposit कर दिया कब किया 5th of October को तो मैंने सीधे में गया और मैंने वो चेक deposit कर दिया student का नाम यहां पर लिख दिया मैंने कितने का चेक 10,000 रुपे का चेक पराबर है अब मैं क्या रेखता हूँ कि मेरे account में एक 5000 रुपे जो मैंने deposit किया था वो होना चाहिए और 10,000 रुपे और होने चाहिए कितने होने चाहिए 15,000 रुपे होने चाहिए ठीक है यह पांच October को जमा करने के बाद 6 October को मैंस इससे पहुँच गया bank और मैंने bank को अब थोड़ा सा में को ग्यान हो गया था तो मैं गया bank और bank में मैंने वह भाई साब बैठे थे मैंने का भाई साब वो passbook में entry कर दो passbook में आप entry कर दो मतलब वो printout निकाल के दे देते हैं आप उनको एक चोटी थी book रहती है उसमें आप दे दो उसमें आपको printout निकाल के दे देते हैं कि आपका कितना balance है और आपके जो जो ट्रांडक्शन दुए हैं उसकी भी पूरी जानकारी रहती है तो उन्होंने मेरे को 6 October को जो statement निकाल के दिया उसमें तो केवल यही था 5,000 रुपए बस तो मैंने का भाई साब मेरे हिसाब से 15,000 रुपए होने चाहिए मेरे account में आपने कोई न कोई गलती किया आप देखिए उन्होंने का नई भाई साब हमसे कोई गलती नहीं हुई है आपका जो balance है वो 5,000 रुपए है बिल्कुल सही balance है कहीं कोई गरवड़ी नहीं है मैंने का नहीं नहीं भाई साब कुछ गरवड़ी हुई है मानिए आप मेरे हिसाब से 15,000 रुपए है आप देखिए बुला भाई साब क्यों बोल रहे हैं मैंने का भाई मैं 5 October को मतलब कल म मैं आया था और मैं आपके पाद एक check deposit करके गया हूँ बुला भाई साब आपको actually banking का जो mechanism है उसका knowledge नहीं है मैंने का मतलब बुला आपने जो check deposit किया है न वो check क्या होता है कि आपको जिसने दिया था जिस bank का था उस bank के पास information जाती है और वहां से पैसे आपके account में फिर आ थोड़ा वक्त लगता है डिपेंड करता है कौन से bank का है जबलपुर का है दिल्ली का है भुपाल का है कहां का check है जहां का check होगा उसके हिसाब से भी कई वास समय लगता है ठीक है तो इसी लिए आपको थोड़ा patience रखना पड़ेगा तो मैं का तो क्या ये भी possible है किसी एक particular date पे आपका मतलब जो आप account बना रहे हो और जो मैं account बना रहा हूँ उन दोनों का balance differ करे क्या ये possible है फुला बिल्कुल possible है ऐसा अक्सर होगा कि आपके द्वारा बनाए गए account और हमारे द्वारा बनाए गए account का balance एक particular day पे सेम नहीं रहेगा उसका सबसे पहला कारण है क्या time difference आप उसको 5 October को ही record कर रहे हो मगर हो सकता है कि उस transaction को हम 7 October को record करें क्योंकि हमारे पास पैसे जब आएंगे तभी हम आपके account में credit करेंगे हमारे पास अभी तक वो पैसे आये नहीं है तो जब हमारे पास पैसे आ जाएंगे तो फिर हम क्या करेंगे उसको यहाँ पे record कर देंगे getting my point तो यहाँ पे उन्होंने 7 October को record कर दिया कितना 10 जाएंगे clear है तो मैंने कहाँ ठीक है अब मुझे समझ में आ गया मतलब यह कि आपका balance और हमारा balance किसी एक दिन पे अलग अलग हो सकता है बिल्कुल possible है मैंने कह ठीक है यह मुझे समझ में आ गया बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ में आ गया अभी क्या हुआ एक student ने एक student ने क्या किया कि 10 October को 10 October को उसने मेरे account में सीधे पैसे जमा कर दिये मुझे बिना बताए account मैंने उसको दे दिया था account number दे दिया था bank details मैंने उसको दे दी थी मगर उसने मुझे बताया नहीं और सीधे मेरे account में deposit कर दिया अब उस बात की जानकारी मुझे तो है नहीं कब की बात है ये 10 October की बात है तो वो पैसे सीधे सीधे बैंक में आ गए और वो student से मुझे मान लेते हैं 5000 उपर आ गए अब मेरे को तो मालूम ही नहीं है मेरे को 10 October को अगर मैं देखता हूँ तो मुझे इस बात की जानकारी नहीं है अगर 10 October को मैं देखूँँगा तो मेरा वैलेंस मतलब बैंक का हम जो वैलेंस मेंटेंग कर रहे हैं और जो बैंक मेंटेंग कर रहे है कस्टमर का दोनों का वैलेंस अगें टेली नहीं होगा इक्वल नहीं होगा Because of what? Because of no knowledge of transaction क्या कहा मैंने? No knowledge of transaction तो कई बार हमको transaction की जानकारी नहीं होती है जिस करण से दोनों का बैलेंस अलग-अलग होता है तो पहला करण मैंने क्या बताया? पहला मैंने बताया time difference हमने deposit एक तारीक पे किया मगर bank ने credit किसी दूसी तारीक पर किया दूसरा मैंने आपको बताया कि कई बार हमको knowledge ही नहीं होता है किसी transaction का ठीक है तो वो knowledge मुझे कम मिला मुझे मिला मालो 11 October को तो मैंने उसे 11 October को अपने पास record कर दिया 5000 बराबर है ठीक है ये भी बराबर है अब क्या हुआ कि 15 October को 15th of October को मैंने क्या किया मैंने 1000 रुपए deposit किये कितना deposit किया 1000 रुपए तो मैंने लिखा to cash ठीक है ये मैंने लिखा 1000 रुपए अब 1000 रुपए deposit किया चलो मैं बोलता हूँ कि deposit 1000 किया मगर गलती से मैंने 10,000 रिख दिया तो अब मुझे बताओ कि क्या आप ये उम्मीद करते हो कि bank भी गलती करेगा तो ऐसा थोड़ी न होता है भाई तो bank ने तो 1000 रिमा किया हमने कितना deposit कर दिया 10,000 deposit 1000 किया मगर लिख दिया कितना 10,000 अब आप देखो कि हमारे एसाब से बैलेंस कितना है 10, 1020 and 1030,000 मगर bank के एसाब से बैलेंस कितना है 21,000 तो तीसरा जो कारण है वो है error ठीक है? पहला मैंने क्या कारण बताये आपको? फर्स्ट रीजन इस ताइन डिफरेंस सेकेंड इस नो नॉलेज़ ओफ ट्रांजेक्शन ठीक है? एन्ड थर्ड इस एरर बैंक से भी हो सकता है हमसे भी हो सकता है जिससे भी होगा तो वहाँ पे हमारा और बैंक का बैलेंस क्या होगा? डिफर होगा आई बात समझ में clear है अब एक बहुत important point है वो ये है कि जब जब हम debit करते हैं बैंक तब तब credit करता है हम जब जब credit करेंगे बैंक तब तब debit करेगा बदाब बदाबात है हमारे लिए bank क्या है? हमारे लिए bank अभी आप देख रहे है जब कभी bank में पैसे रखे हैं तो हमारे लिए asset है जब जब हम पैसे जमा करेंगे तो bank account को debit करेंगे और जब जब bank से पैसे withdraw करेंगे तो bank को credit करेंगे क्योंकि entry क्या हो जाएगी cash account divided to bank हाँ या ना ठीक है? और bank हमेशा क्या करेगा? उल्टा करेगा तो ये बात आपको बहुत अच्छे थे समझ में आनी ही चाहिए इस chapter के लिए तो कौन सा chapter है? बिटा chapter का नाम है bank reconciliation statement क्या कहा मैंने? bank reconciliation statement इसका मतलब ये है कि हम एक ऐसा statement बनाते हैं जिसमें इन दोनों के accounts मतलब customer का account और जो bank का account है दोनों ने जो accounts बनाए हैं उनको हम क्या करते हैं? reconcile करते हैं मतलब tally करते हैं match करते हैं उसे हम कहते हैं bank reconciliation statement मगर ये bank reconciliation statement बनाने से पहले आपके ये जो basic concepts हैं banking transaction का जो basic knowledge है वो बहुत strong होना चाहिए बहुत strong होना चाहिए नहीं तो आपको ये chapter नहीं बनेगा नहीं बनेगा नहीं बनेगा ठीक है? तो आपको इस बात का ग्यान होना बहुत ज़रूरी है कि जब जब हम bank में पैसे deposit करेंगे तो हम bank account को क्या करते हैं? obvious ती बात है debit करते हैं मगर bank हमारे account को क्या करता है? bank हमारे account को credit करता है हमारे लिए bank यदि पैसे जमा हैं हमारे deposited हैं पैसे तो हमारे लिए bank क्या है? हमारे लिए asset है at the same time bank के लिए हम क्या है? bank के लिए हम liability है ठीक है? ये बात बहुत अच्छे से clear होनी ही चाहिए ये clear नहीं होगी तो कोई मतलब नहीं निकलेगा आगे कुछ भी नहीं बनेगा तो ये पहले आप अपने आप से पूछिए कि क्या आपको banking transactions अच्छे से बनते हैं कि नहीं बनते हैं ठीक है? चल तो अब सबसे पहले bank reconciliation statement is what? is comparison of comparison of what? comparison of bank column of cash book या रहे ना? cash book बनाते थे जिसमें हम bank column बनाते थे या फिर bank statement भी बोल सकता हूँ है जो हम बना रहे हैं और जो bank हमारा account maintain कर रहा है उसको हम क्या कहते हैं? passbook कहते हैं या फिर bank statement कहते हैं ठीक है? तो question पहला तो ये आ सकता है what is bank reconciliation statement? bank reconciliation statement is a statement which is prepared by the customer of bank for comparison of bank column of cash book and passbook ठीक है? ये पहला possible question है मगर इसमें से practical question obvious सी बात है आएंगे और वो हमको बनना भी चाहिए so what are the causes of difference between bank column of cash book and bank statement whenever I am saying bank statement means the statement which is prepared by the bank okay? bank statement means the statement which is prepared by the bank means जो customer account बनाया जारा है बैंक के द्वारा तो ये तीन ठीजे भी है जो आपको नोट डाउन करनी है पहला time difference दूसरा no knowledge of transaction और तीसा है error clear रही है हाँ अब कुछ basics मैं आपको बता दे रहा हूँ in case आपके basic strong नहीं है तो पहली बात होने ही चाहिए और फिर भी मैं थोड़े आपके ये concept जो है वो brush up जरूर करूँगा यहां पे देखिए यदि bank में कुछ पैसे हमारे deposited है जिसको हम कहते है मेरे बैंक में कुछ पैसे हैं जैसे मैं कहता हूँ कि मेरे बैंक में पांच हजार रुपा है तो मैं क्या कहूंगा यह पॉजिटिव बैलेंस है इसको हम क्या क्या कहते हैं हम इसको कहते हैं debit balance as per cashbook ठीक है और बैंक की नजर से देखेंगे तो वह credit balance होगा यह हमारी नजर से है ना जब मैं आपको क्यों बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा अगर मैं कहता हूँ as a customer मैं कहता हूँ कि मेरा 5000 रुपाइ debit balance है ठीक है as per cashbook तो इसका मतलब है मैं कह रहा हूँ कि हाँ bank में पैसे हैं अगर मैं कहता हूँ कि passbook के साबसे credit balance है मैं passbook देख रहा हूँ और passbook में देख रहा हूँ bank उसको क्या बोलता है credit बोलता है जिसको हम debit बोलते हैं bank उसको credit बोलता है getting my point तो जब मैं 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 अगर cashbook देखके बोलूँगा तो मैं क्या कहूंगा cashbook के रिसाब से 5000 का debit balance है जैसे यहां पे आप देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहां पे आप देखो अगर केवल इसको मैं स्कुधार देता हूँ ठीक है अभी मैंने स्कुधार दिया तो यह क्या हो गया 21,000 और यह 21,000 तो अभी मैं को बताओ कि यह क्या मैं कहूंगा cashbook है this is your cashbook and this is what this is your passbook तो मैं क्या कहूंगा cashbook के हिसाब से क्या है debit balance है 21,000 और मैं कहूंगा passbook के हिसाब से कौन सा balance है credit balance है 21,000 तो बात वही है bank में पैसे हैं इसको कैसे कैसे हम कह सकते हैं हम कह सकते हैं cashbook के इसाब से debit balance है इतना ज्यादा emphasis मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि यह अगर clear नहीं होगा ना तो फिर कुछ भी clear नहीं होगा balance ऐस पर cashbook भी कहा जाता है अगर मैं कहता हूं कि याद मेरे bank में 5000 रुपर का balance है मतलब I am talking about what I am talking about कि उसमें पैसे हैं मतलब यह positive balance है पास्बुक के साथ सभी क्या बोलेंगे balance है अब जाओ bank call बोलो कि बताओ मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस हो कहेंगे 5000 बैलेंस है मतलब 5000 बैलेंस क्या है positive or negative obviously positive जिस परकार से हम mobile recharge कराते हैं और balance चेक करते हैं तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि जब कभी भी मैं कह रहा हूँ मैं कहरा हूँ credit balance as per pass book मतलब bank में पैसे हैं इसको note down करो पॉस करो इसको note down करो फिर अगली slide पह आप negative balance है तो उसको क्या कहेंगे अभी अपना दिमाग आप खुद लगाईए जब हमारे bank में पैसे होते हैं तो हम cashbook के हैशाब से क्या कहते हैं debit balance और जब negative होगा तो क्या कहते है credit balance क्या कहते है credit balance negative balance का मतलब क्या है अरे भाई क्या होता है bank का का काम केवल deposit लेना नहीं होता है बलकि loan देना भी होता है bank हमको loan भी देता है मालो मैंने bank से loan ले लिया तो अब bank मेरे लिए क्या हो गया liability और liability का कहौन सा balance है credit balance है तो जब मैं cash book बनाओँगा तो मैं क्या बिलूगा credit balance happens cash book तो bank के लिए अब मैं हो गया accet च्योंकि bank को मुझसे पैसे लेने है Doing की नजर से देको bank को मुझसे पैसे लेने हैं तो bank की निजर से मैं हो गया एसे तो bank क्या बोलेगा bank बोलेगा debit balance as per passbook आया ना तो यह देखो देट बैलेंस पर cashbook debit balance as per passbook या फिर इसको हम कहते हैं overdraft overdraft मतलब negative है ठीक है चाहिए वो cashbook के अशाब से बोलो चाहिए वो overdraft जब मैं कहूंगा तो मतलब बैंक में पैसे negative है उल्टा बैंक से हमने loan लिया हुआ है या फिर हम इसको कहते हैं unfavorable ठीक है बात समझ में आई तो ये सारी की सारी information आपको बहुत अच्छे से clear होने ही चाहिए तभी ये chapter आपको बनेगा तो इसलिए आज जो जो पढ़ा है प चार पांच transaction record करके देखो बैंक में पैसे deposit किये तो cashbook में कैसे record करेंगे passbook में कैसे record करेंगे उनके ledger में हमारे ledger में bank से पैसे withdraw करके देखो दोनों आकांट्स में इसको record करो दोनों का balancing करो और देखो कि कौन सा balance आ रहा है ये सब करके देखो ठीक है ये इसलिए कह रहा हूं कि आपके concepts यदि crystal clear रहेंगे तो आपको ये chapter बिलकुल आसानी से बनेगा और नहीं है तो उतनी ही ज्यादा दिकत जाएगी ठीक है तो चलो इसको मैं यहीं पर खतम करता हू अगले lecture में हम स्टार्ट करेंगे रिवाइस करेंगे और थोड़े और concepts brush up करेंगे चलो बाबाई